चलिए आज बनाते हैं हांडी में मटर पनीर की सब्ज़ी, जो बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे पैन में तेल डाल के और पनीर को क्यूब्स में कट कर लिया था, उसको थोड़ा सा हमें फ्राई कर लेना है। जब एक बार ये फ्राई हो जाता है तो इस पनीर को निकाल के हमें पानी में डाल देना होता है। और पानी में आप डाल देंगे तो ना पनीर जिससे हो ना बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, अच्छे हो जाते हैं बिल्कुल से। तो बस उसके बाद उसी तेल में मैंने अदरक और लहसुन डाला हुआ है, फिर उसी में प्याज डाला हुआ है और उसी में हरी मिर्ची डाली हुई है और आठ दस मैंने काजू डाला है, दो बड़े टमाटर डाल के इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढक देंगे जब तक ये थोड़ा सा टमाटर और प्याज जो है सॉफ्ट ना हो जाए। जब एक बार ये सॉफ्ट हो जाते हैं, अच्छे से कुक हो जाते हैं तो बस गैस ऑफ़ कर देंगे, इसे ठंडा होने देंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे मटर को थोड़ा सा एक मिनट के लिए बॉयल किया हुआ है और इसमें थोड़ा सा एक पिंच नमक और थोड़ा सा पिंच ऑफ मतलब शुगर डाल के मैंने इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए बॉयल किया हुआ है, जिससे इसका जो हरापन है ना ये बना रहेगा। उसके बाद उसे छान के हम ठंडे पानी में डाल देते हैं, जिससे मटर जो हरा है तो हरा ही बना रहेगा। और जब ये ठंडा हो जाता है एक बार मिक्सचर तो उसे हम पीस देते हैं। फिर हांडी में मैंने डाला हुआ है जीरा आधा चम्मच और उसके बाद उसमें मैंने डाला हुआ आधा चम्मच ही सौंफ, दो मैंने छोटी इलायची, दो मैंने लाल मिर्च और दो तेज़ पत्ते मैंने यूज किए हुए हैं। और उसके बाद उसमें थोड़ा सा हम हल्दी डालेंगे, मतलब जितनी सा हमें रिक्वायर्ड होगी, एक चम्मच मैंने हल्दी डाला है। उसके बाद इसे अच्छे से मसाला जो मैंने, हमने जो ग्रेवी तैयार की हुई है मिक्सचर, उसे डालकर हम भून लेंगे, क्योंकि ये ऑलरेडी पका हुआ है तो हमें ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है तेल मसालों के साथ और एक से डेढ़ मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पिसे हुए मसाले। मैंने कश्मीरी मिर्च यूज किया हुआ है और धनिया पाउडर और गरम मसाला इसमें हम डाल के इसे भी दो से तीन मिनट तक हम अच्छे से पका लेंगे, जब तक इसके साइड से तेल ना आने लगे। उसके बाद फिर जब बॉयल किए हुए मटर हैं उसमें डाल के इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे पनीर। पनीर को भी डाल के इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है, मटर और मसालों के साथ। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। मैं इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करूँगी, बहुत थोड़ा सा पानी, मुझे बहुत ज़्यादा मतलब ग्रेवी नहीं चाहिए। ऑलरेडी इतने मसालों के साथ इसका ग्रेवी रहेगी तो ये इतना सफिशेंट है। और उसके बाद इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और फिर इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और फिर मैंने इसको मतलब इसका टेस्ट और इन्हेंस करने के लिए इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा वन फोर्थ के इतना मैंने डाला हुआ है फ्रेश क्रीम। और उसके बाद इसमें डालेंगे हम धनिया पत्ता और साथ में कसूरी मेथी। इसे डालकर हमें मिक्स कर लेना है और फिर हमें ढक करके इसे पाँच से सात मिनट तक हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हमें कुक कर लेना है। और बस उसके बाद हमारी सब्ज़ी बनके बिल्कुल रेडी हो जाती है। आप इसे सर्व करिए, गर्मा गर्म बहुत स्वादिष्ट होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे एक लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय।